नमस्कार, आप देख रहे हैं AJTV Bihar news. मैं हूं आपके साथ हेमलता। अभी अभी हम kachnawa panchayat में मौजूद है और हमारे साथ मुखिया अशोक कुमार जी मौजूद है, उनसे हम बातचीत करेंगे। स्वागत है सर हमारे चैनल में आपका।
धन्यवाद।
सर, अभी पंद्रह जून के बाद परामर्श समिति लागू होने वाला है, तो इस पर आपका क्या कहना है?
इसके स्वागत योग्य फैसला है क्योंकि कोरोना काल में चुनाव हो नहीं सका और फिर बरसात का मौसम आ गया, इसलिए माने सरकार का निर्णय स्वागत योग्य है। मैं उस पर माने खुशी व्यक्त करता हूँ।
अच्छा सर, अभी कोरोना काल चल रहा है, तो कोरोना काल में अपने गांव वासियों को, ग्रामीण को क्या क्या प्रोवाइड करवाया है?
देखिए, हम सबसे ज़्यादा जागरूक के मास्क वितरण करवाए और जागरूक करके लोगों को वैक्सीन दिलाने का प्रयास किए। बहुत सा लोग वैक्सीन से इतना भ्रम पैदा हुआ है, कुछ खास विशेष वर्ग में, जैसे मुस्लिम वर्ग में तो एकदम, महादलित में मांझी वगैरह उस सब में, उस सबको किसी तरह से समझा करके बाहर निकाल के करके मैंने यहाँ एक हज़ार से अधिक वैक्सीन मैंने हम लोगों को दिलाए, यही प्रयास किया और मास्क वितरण हर घर में किया गया। ग्रामवासियों, पंचायत के ग्राम पंचायत kachnawa के वासियों से मैं आग्रह करता हूँ कि इस कोरोना के विकट परिस्थिति में आप का एक वैक्सीन ही इसका उपाय है, इसलिए सभी लोगों से मेरा आग्रह है कि शत प्रतिशत वैक्सीन का माने प्रयोग करें। और मैं जनता से, वहाँ के लोगों से आग्रह करता हूँ कि इस स्थिति में आप आगे आएँ।
paraamarsh samiti बनने के बाद जो है वो मतलब उस पर भी जो है गड़बड़ी अगर मिलता है तो उस पर भी कार्रवाई होगा, तो इस पर आपका क्या कहना है?
सही बात है, paraamarsh samiti बनाई गई है खास करके यहाँ के मैंने जो रुके हुए कार्य को आगे विकास के काम करने के लिए, उसमें भी अगर जनप्रतिनिधि लोग लापरवाही बरतेंगे तो भाई उनके ऊपर तो कार्रवाई होना चाहिए।
जैसा कि इनका कहना है कि कोरोना वायरस को लेके अब बहुत ज़्यादा जनता को जागरूक किए हैं, बोल रहे हैं कि वैक्सीन लेना चाहिए, जो कि गांव में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो डर रहे हैं वैक्सीन लेने से। तो इनका कहना है कि वैक्सीन अवश्य ले और आप लोग भी वैक्सीन अवश्य लें, क्योंकि वैक्सीन ही है जो आपकी इम्यूनिटी पावर को स्ट्रांग बनाता है। और परामर्श समिति को इन्होंने भी स्वागत किया और बोला है कि जो भी इनमें कोई गलत करते हैं तो कार्रवाई होगी। तो इसी तरह की खबरों के लिए बने रहे AJTV Bihar news के साथ। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, साथ ही शेयर करें।